बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर जो मेन चीज़ आपको बताने वाला हूँ that is related to Plotly. Plotly क्या है? एक लाइब्रेरी है, python की लाइब्रेरी है जो आर के अंदर भी यूज़ होती है और सम अदर प्रोग्राम्स के अंदर भी यूज़ होती है। आप इसको यूज़ करके इंटरएक्टिव डेटा विजुअलाइजेशन कर सकते हैं, यानी कि प्लॉट सिर्फ देखने के लिए नहीं बनाएंगे आप, प्लॉट के साथ बाकायदा इंटरेक्ट कर सकते हैं, अपनी मर्जी के डेटा पॉइंट्स को वहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं और जैसे ही आप माउस को होवर करके प्लॉट के ऊपर लेके जाएंगे तो आपको एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन जो है वो भी मिलेगी। आप प्लॉट पे क्लिक कर सकते हैं, जूम कर सकते हैं और उसको थ्री डी व्यू में लेके जा सकते हैं और many more things you can do on plotting या डेटा विजुअलाइजेशन। और आजकल ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता जा रहा है with the change in swift change in A I based data visualization, जिसमें ख़ास तौर पे डैशबोर्ड्स और इंटरैक्टिव प्लॉट्स का दौर दौरा अच्छा खासा है। तो जब भी आप एक अच्छी वेबसाइट बनाते हैं तो उसमें अगर आपकी डेटा विजुअलाइजेशन अच्छी है या आप कोई डेटा बताना चाहते हैं, से फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के अंदर वोटर्स की तादाद कितनी है, पिछले साल कितनी थी और अब कितनी है, और आप उसको एनिमेट करना चाहते हैं, then you can do it by using Plotly. And there are many other perks and जो टिप्स हैं और आपको फ़ायदे हैं plotly को यूज़ करने के, which we are going to discuss today. तो अगर आपने ज़िंदगी में कभी प्लॉटिंग की है और आपको plotly का पता है, so now is the time to deep dive into Plotly. मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ और स्क्रीन शेयर करते ही आपके सामने यहाँ पे जो चीज़ आपको नज़र आ रही है that's my Google. और यहाँ पे मैं गूगल के ऊपर जाता हूँ बाकायदा, क्योंकि मैं होम बटन पे गूगल को रखता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ plotly python. जैसे ही मैं plotly python लिख के सर्च करता हूँ, मेरे पास पहला लिंक आएगा जिसको plotly यानी कि python की ग्राफिंग लाइब्रेरी, ग्राफिंग चार्ट्स और बाकी चीज़ें सारी इस पे आएंगी। बेसिक चार्ट्स हैं, गेटिंग स्टार्टेड है, plotly एक्सप्रेस है, ए पी आईज़ वगैरह हैं, there are many things out there. मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मेन पेज पे इसके जाते हैं। मेन पेज पे जाते ही हमें जो चीज़ सामने नज़र आएगी we will see that one, और फिर उसके ऊपर हम बात करेंगे। Here you go, ये हमारे पास ओपन सोर्स ग्राफिंग लाइब्रेरी है और लेफ्ट साइड पे अगर आप देखें, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं तो लेफ्ट साइड पे आपके पास आता है गेटिंग स्टार्टेड, फिर इज plotly फ्री। ऑब्वियसली जब आप python के अंदर यूज़ कर रहे हैं तो ये टोटली फ्री है, आपको एक रुपया भी नहीं देना पड़ेगा क्योंकि ये ओपन सोर्स है by using on to into Python, ठीक है। और ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ये कुछ भी कॉस्ट नहीं करता, लेकिन अगर आप इसको सिर्फ और सिर्फ एज ए सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हैं without using it as a library तो आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा, ठीक है। So now this is totally free, इसके बारे में हमें पता चल गया। क्विक रेफरेंसेस के ऊपर अगर आप जाएं, हम गेटिंग स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं कि plotly है क्या, लाइब्रेरी क्यों है, एग्जाम्पल्स इसकी आ जाती हैं, इंस्टॉल कैसे करना है plotly को, and then you can also install into an environment. और यहाँ पे आपकी Plotly जो है वो stand alone H T M L files भी जो है वो बनाती है, यानी कि पूरी की पूरी फाइल आप H T M L generated बना सकते हैं और उस H T M L file को आप अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर सकते हैं या आप कहीं पे शो, शो काज करवा सकते हैं where people can only view the plots by double clicking the H T M L file या opening that H T M L file into browser, जो हम करने वाले हैं आज, ठीक है। फिर डैशबोर्ड के अंदर भी आप Plotly को चला सकते हैं, यानी कि, अ, डैश जो है ये basically Plotly charts in dash के अंदर भी कर सकते हैं। और डैश क्या है, ये एनालिटिकल ऐप यानी कि python की Plotly फिगर को बेसिकली एक डैशबोर्ड के अंदर शो करवा देता है। For example something like this, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप बेसिकली जो भी आपने प्रिंट करवाना है उसको क्लिक एंड ड्रैग के बेस पे यहाँ पे शो कर सकते हैं। फिर हमारे पास जुपिटर लैब यानी कि जुपिटर नोटबुक है, उसके अंदर भी आप Plotly को चलाना चाहते हैं तो you can run like this, जो हम तरीकाकार आजमाएंगे भी और इंशाल्लाह इस पे काम भी करेंगे। And then we can also see कि Plotly की फिगर विजिट के ऑब्जेक्ट्स भी होते हैं काफ़ी, यानी कि आप अपनी फिगर की विजिट्स के अंदर इसको, अ, बना लेते हैं। विजिट्स क्या होती हैं? छोटे-छोटे, अ, पीसीज होते हैं जो आप अपनी वेबसाइट के ऊपर कॉर्नर में या कहीं पे लगाते हैं, तो उनको हम विजिट्स बोलते हैं, यानी कि फ्रेम्स जो होते हैं आपकी वेबसाइट के। यूजुअली वेबसाइट के लिए ये Plotly जो है वो ज़्यादा यूज़ होती है, but on the other side आप अपनी जुपिटर नोटबुक के अंदर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। स्टैटिक इमेज भी आप बना सकते हैं यूजिंग क्लाइडो, जो हमारे पास, अ, इंस्टॉल करना ज़रूरी होता है अगर आपने स्टैटिक इमेजेस बनानी। स्टैटिक क्या होता है, यानी कि ये तो इमेज है ना, मैं इसको जूम भी कर सकता हूँ इस तरीके से। स्टैटिक ये होगी कि एक ही जगह पे, अ, जैसे प्लॉट हमारे सी बॉर्न के बनते हैं वो बनेंगे, ठीक है। एंड then हमारे पास जियो सपोर्ट भी है, यानी कि जियोग्राफिकल मैप, यानी कि Plotly जियो को यूज़ करते हुए हम जियोग्राफिकल मैप, मैप्स भी यूज़ कर सकते हैं। और चार्ट स्टूडियो भी है हमारे पास जो Plotly का ही एक्सटेंडेड वर्जन है, we can use that one as well. लेकिन आज जो हम काम करेंगे, हम बेसिक Plotly के जो फंक्शंस हैं उनको यूटिलाइज करते हुए Plotly को इस्तेमाल करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि Plotly हमारे लिए फ्री है, पहली बात। दूसरी, हमारे पास ये यूज़ करने के लिए सारी की सारी जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो यहाँ पे हैं। अगर हम गिटहब पे जाएँ तो ये Plotly का गिटहब पेज है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद, ठीक है, तो ये Plotly का गिटहब के, गिटहब का पेज आपके पास आ जाता है, विच शोज़ you कि किस तरीके से आप कौन सा प्लॉट बना सकते हैं, इंस्टॉलेशन कैसे करनी है, and then many other things, right. तो मैं अब इसके बाद इंस्टॉलेशन के बाद अगर मैं जुपिटर सपोर्ट पे क्लिक करूँ या जुपिटर नोटबुक सपोर्ट पे क्लिक करूँ, then I can directly jump into that, जो मैंने पहले भी आपको बताया। तो क्योंकि हम, अ, वी एस कोड के अंदर जुपिटर नोटबुक को यूज़ करेंगे, इस वजह से हमारे लिए जो Plotly है वो बहुत ही आसान हो जाएगी यूज़ करना। अदर देन दैट, जैसे ही मैं ग्राफिंग लाइब्रेरी यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ये पेज ओपन होता है विच इज़ शोइंग मी के Plotly आप कौन-कौन सी ज़ुबान में यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल python के लिए, आर के लिए, जूलिया पे, जावास्क्रिप्ट पे, जी जी प्लॉट टू के साथ, फिर आप ओपन सोर्स ग्राफिंग लाइब्रेरी के तौर पे मैटलैब के अंदर, फिर Plotly का dash open source analytical app framework है उसके अंदर भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो हम बेसिकली ज़्यादा फोकस करेंगे ओनली इन python. तो अगर आप python के बगैर भी किसी और जगह पे इसको यूज़ करना चाहते हैं then you have to go into that direction. For now we just only, uh, using here, ठीक है।
अब इसके बाद यहाँ पे आपको डिफरेंट फंडामेंटल्स बताई गई हैं कि प्लॉट्स आपने कैसे बनाने हैं, प्लॉटली एक्सप्रेस क्या है, फिगर को डिस्प्ले कैसे करना है, क्रिएटिंग एंड अपडेटिंग फिगर कैसे करनी है, द फिगर्स डेटा स्ट्रक्चर क्या होनी चाहिए, फिर बेसिक चार्ट्स हैं यहाँ पे, और हमारे पास डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स जो हैं वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। सो मैं सबसे पहले यहीं पे क्लिक करूँगा और आपको यहीं से पढ़ाना स्टार्ट करूँगा कि प्लॉटली हमें किस तरीके से हेल्प आउट करती है and how we can make simple plots by using Plotly. सबसे पहले हम वी एस कोड में जाते हैं और वी एस कोड आपको पता है हम तब से यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे आज एक मैं नया फोल्डर बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखूँगा प्लॉटली प्लॉट्स, ठीक है। इसका नाम मैंने प्लॉटली प्लॉट्स रखा है और इसको मैं ज़ीरो टू कह देता हूँ ताकि हमें याद रहे कि हमने प्लॉटली को यहाँ पे यूज़ किया था। और पांडास टिप्स एंड ट्रिक्स का जो हमारे पास है इसको मैं ज़ीरो वन कह देता हूँ ताकि हमारे पास सीक्वेंस बनी रहे। I know it will take time to rename that folder क्योंकि हमारे पास काफ़ी चीज़ें यहाँ पे हैं, बट मीन वाइल हम प्लॉटली प्लॉट्स के अंदर जाते हैं। अब यहाँ पे मैं एक नई जुपिटर नोटबुक बनाऊंगा। जुपिटर नोटबुक का मैं नाम रखता हूँ zero one underscore Plotly dot I P Y N B. ये सारे का सारा आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। तो मैंने इसको यहाँ पे इस तरीके से प्लॉटली को जो है वो अपने पास नोटबुक में बना लिया। And then what we are going to do, we are going to select the kernel. Kernel साहब जो हमने सेलेक्ट करने हैं, I am going to use the Python underscore E D A जो हमने स्टार्ट में बनाया था। अब Python underscore E D A के अंदर आपने पहला काम करना है पिप इंस्टॉल, बल्कि मैं यहाँ से नोटबुक को कह देता हूँ प्लॉटली डेटा विजुअलाइजेशन, ठीक है, इसको पार्ट वन कह देते हैं जो आज हम कर रहे हैं, ठीक है। अब पहला काम हम करेंगे इंस्टॉल प्लॉटली। इंस्टॉल करने के लिए, अच्छा जी, इसने उसको रीनेम करने से इनकार कर दिया, it's fine, we are not renaming that but other one. Okay, so यहाँ पे मैं लिखूंगा पिप इंस्टॉल प्लॉटली। रीज़न क्या है, क्योंकि मैंने python EDA के अंदर कंफर्म करना है कि मेरे पास प्लॉटली है कि नहीं, ठीक है, पहली चीज़ ये। और सेकंड मैंने क्या कंफर्म करना है जो मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर मैं गेटिंग स्टार्टेड पे क्लिक करूं, मैंने ये पिप इंस्टॉल क्लाइडो को भी करना है, ठीक है। तो अगर मेरे पास क्लाइडो पहले है दैट्स फाइन, तो मैं यू जब लिखता हूँ तो इसका मतलब ये है कि वो अपडेट हो जाएगी। तो पिप इंस्टॉल माइनस यू क्लाइडो, और दूसरा मैं यहाँ पे भी माइनस यू करूँगा विच विल अपडेट प्लॉटली। अगर मेरे पास पहले भी प्लॉटली इंस्टॉल है, मैं इन दोनों को रन करूँगा। एंड देन बाय रनिंग मेरा मकसद है यहाँ पे इस चीज़ को रन करना। It's not running right now, तो मैं सिंपली एक्स करके यहाँ पे क्लाइडो इसके साथ ही लिख देता हूँ ताकि एक ही लाइन में आ जाए। ना स्टिल नॉट रनिंग, कोई मसला चल रहा है। पिप इंस्टॉल अभी भी नहीं रनिंग, स्टिल नॉट रनिंग। अगर मैं पीछे एक्सक्लेमेशन मार्क लगाता हूँ, नाउ इट्स रनिंग। ये प्लॉटली मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और जो मेरे पास चीज़ इंस्टॉल नहीं है वो है Clido, I think pip install minus U Clido.
अगर ये भी मेरे पास इंस्टॉल हुआ तो यहाँ पे आ जाना already satisfied, otherwise you have to install this library. ठीक है, मेरे पास ऑलरेडी है तो मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया हुआ है। तो मैं यहाँ पे इसको ऐड कर देता हूँ पिप इंस्टॉल plotly को भी और बाकियों को भी, राइट। अगर इसके अलावा कोई और सॉफ्टवेयर की आपको ज़रूरत हुई जिसको हम एन बी फॉर्मेट भी बोलते हैं, तो वो आपको एरर दे देगा कि एन बी फॉर्मेट भी आप इसमें इंस्टॉल करें जो आपके पास नहीं है, तो आप उसको भी इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे कमेंट दे देता हूँ, check other module errors if happens any. तो plotly को स्टार्ट करने से पहले जैसे ही आप plotly को रन करेंगे आपको एरर्स आएंगे, तो आपने उनको चेक करना है, otherwise you have to install this. क्योंकि मेरे पास इंस्टॉल है मैं इनको कमेंट आउट करके ही रन कर देता हूँ। You just need to select all of three and then, uh, बल्कि इन दोनों को कमेंट आउट ऐसे करते हैं और इन सभी को सिलेक्ट करके मैं कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश दबा देता हूँ। मैं स्क्रीन कास्ट मोड यहाँ पे ऑन कर लेता हूँ, स्क्रीन कास्ट मोड टॉगल कर लिया। अब आपको पता होगा यहाँ से मैं कंट्रोल ए करके कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश दबाता हूँ तो ये मेरे कमेंट इन हो गए, ये कमेंट आउट, ठीक है, कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश। तो इस तरीके से मेरे पास ये, अ, जो है लाइब्रेरी वो एक्टिवेट हो गई है। तो मैं अभी इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश दबाता हूँ। रीज़न वही है कि मेरे पास ऑलरेडी है, so I don't need to worry about anything. अगला काम क्या है, plotly अकेली काम नहीं करती, you have to make your data set. तो मैं सबसे पहले इंपोर्ट लाइब्रेरीज करूँगा और as a, uh, as an experience data scientist या डेटा एनालिस्ट आप इंपोर्ट पांडास करते हैं, फिर नमपाई करते हैं, फिर मैटप्लॉटलिब को इन, अ, करते हैं, एंड then सीबॉर्न और फिर बाकी जो लाइब्रेरीज हैं उनको करते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ plotly को यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो आपको सीबॉर्न को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, you can directly go towards plotly dot express as P X. तो हमारे पास ये तीन लाइब्रेरीज इस तरीके से हो गई हैं, but I would also recommend importing seaborn as S N S. उसकी रीज़न क्या है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। ये मैंने इन चारों को इंपोर्ट कर लिया। मैटप्लॉटलिब भी आप कर सकते हैं, इट्स अप टू यू, और यूजुअली मैं उन्हें करता हूँ, but I mean it's totally up to you, आपने अगर उसे यूटिलाइज करना है तो। दीज फाइव लाइब्रेरीज, ठीक है, लाइब्रेरीज इंपोर्ट हो गई हैं। अब अगला काम जो हमारा है, तो मैं आपको डायरेक्टली यहीं पे ले जाता हूँ, विच वाज, इसको मैं यहाँ से बंद करता हूँ, यस हियर। तो एक्स और वाई आपके पास कोई चीज़ होनी चाहिए और उसकी बेस पे आप कोई भी प्लॉट बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये एक सिंपल सा प्लॉट बना हुआ है। पहले मैं आपको समझाता हूँ कि प्लॉट आप कैसे बनाते हैं plotly के अंदर और वो कैसे प्लॉट हमारे सामने आता है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे सिंपली हमने पहले तो कोई एक डेटा सेट बनाना है। मैं जो एक्स है उसको बना लेता हूँ, फिर वाई को बना लेता हूँ, या हम डायरेक्टली प्लॉट के अंदर भी बना सकते हैं जैसे यहाँ पे बनाया गया। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे टू हमारे पास लिस्ट बनी हुई है, एक स्ट्रिंग की है, एक हमारे पास नंबर की है। इन दोनों लिस्टों को हम बना लेते हैं और एक्स और वाई इनके नाम रख देते हैं, and then we can proceed with that. For example मैं यहाँ पे कह देता हूँ नेम्स Names is equal to names के अंदर मैं नाम डाल देता हूँ। फॉर एग्जांपल मेरा नाम है अम्मार, आप में से किसी का नाम होगा हमज़ा, फिर आप में से किसी का नाम होगा I can actually see Arshad. तो ये मेरे पास तीन नाम हो गए, ठीक है। अब इनका मैं हाइट जो है वो लिखता हूँ, heights names heights is equal to, इसके अंदर मैं उनकी हाइट देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल चलो जो भी आ गया मेरे पास मैंने उसको वैसे लिख दिया, so no offence with that. ये मेरे पास नेम्स और हाइट आ गई हैं, ठीक है। ये मेरे पास दो चीज़ें आ गई हैं। अब हम सिंपली क्या करेंगे, इसका लाइन प्लॉट बनाना चाहते हैं, लेकिन उससे भी पहले इसका डेटा फ्रेम भी हम क्रिएट कर सकते हैं if you want to do that, वरना डेटा फ्रेम के बगैर भी आप चल सकते हैं, क्योंकि ये दो हमारे पास सीरीज़ बन गई हैं। सीरीज़ क्या होती है आपको पता है, कॉलम। तो हमने एक सेपरेट कॉलम बनाया नेम का, एक बनाया हाइट का, ठीक है। हम इसको किसी भी डेटा फ्रेम में नहीं डाल रहे, डायरेक्टली प्लॉट बनाते हैं। तो क्योंकि हमने ऊपर ये वाला काम कर लिया है import Plotly as express as P X, तो हम यहाँ पे भी कर सकते हैं इंपोर्ट लाइब्रेरी, तो हमारे पास स्टेप्स हमारे पास हो जाएंगे, पी एक्स आ गया। अब अगला काम ये है क्रिएट आ प्लॉट, जो मैं बनाने वाला हूँ वो है लाइन चार्ट। लाइन चार्ट बनाता हूँ तो सिंपली हमने क्या करना है, फिग के इक्वल रखना है। हम जब भी प्लॉट बनाते हैं उसको किसी चीज़ के इक्वल रखते हैं, देन हम प्लॉट बना लेते हैं, बट आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। For example P X dot line, आपने ये करना है, लाइन करने के बाद आप अगर एक्स के अंदर नेम्स अपने दे देंगे, वाई के अंदर हाइट्स दे देंगे, then you don't need to provide the data name, क्योंकि आप बेसिकली सेपरेट सीरीज को ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये नहीं बताने की ज़रूरत कि इस डेटा का फलां कॉलम, हमने कॉलम ही सेपरेट कर लिए हैं, तो कॉलम खुद में एक एंटिटी है जिसको हम सीरीज कहते हैं और list of different informative, uh, points कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया हाइट्स ऑफ स्टूडेंट, मैं इसको रन करता हूँ। रन करते साथ ही आपके पास जनाबे वाला इस तरीके से प्लॉट आ जाएगा। पहला है जी अम्मार का, दूसरा हमजा, तीसरा अरशद। तो इस तरीके से आप इजीली कोई भी डेटा को प्लॉट कर सकते हैं और इसको आप इंटरैक्टिवली देख सकते हैं। अगर मैं चाहता हूँ लाइन की बजाय बार प्लॉट बनाना, तो लें वही डेटा मैंने सिर्फ बार लिखा, मेरे पास बार प्लॉट बन गया, ठीक है। So we can actually create many things from same data set. जैसे आप चेक करें, छोटू सा डेटा मैंने बनाया और उसको बार प्लॉट में कर दिया, and now you can have an idea कि अम्मार लिखा है, हमजा लिखा है, अरशद लिखा है। The other thing which we can do, we can actually put that equal to figure. उसकी रीज़न क्या है? उसकी मेन रीज़न ये है कि जब हम किसी चीज़ को किसी ऑब्जेक्ट में लिखते हैं, जैसे फिग हमेशा लिखा जाता है प्लॉटली में, उससे ये फ़ायदा होता है, एक तो हमने अगर शो करवानी है, शो द फिग, तो हम सिंपली फिग डॉट शो लिख देते हैं और वो हमारे पास फिगर पूरी की पूरी जो है इस तरीके से शो हो जाती है, ठीक है, सिंपल। अगर हम इसको सेव करना चाहते हैं, अब सेव करने के लिए ज़ाहिर बात है हमारे पास प्लॉटली के अंदर यहाँ पे मैं आउटपुट का एक नया फोल्डर बनाता हूँ, आउटपुट, ठीक है, ताकि उसके अंदर हम अपने चीज़ें सेव करते जाएं। तो मैंने आउटपुट का फोल्डर बनाया। अब हम क्या करते हैं, ये तो हमने शो करवा दिया। Now if we want to save this plot, तो मैं सिंपली लिखूंगा save the plot in PNG file, ठीक है। उसको लिखने के बाद हम फिग डॉट राइट इमेज कर सकते हैं और plotly डॉट पी एन जी। पहला प्लॉट हमारा जो है जीरो वन अंडरस्कोर, इसको कोई नाम दे देते हैं, मैं इसको नाम दे देता हूँ bar plot zero one bar plot underscore P, uh, dot P N G. ये इसलिए हमें फ़ायदा होता है क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट को पूरा फिग का ऑब्जेक्ट नाम दिया। अदरवाइज अगर हमें ये पूरा का पूरा सेव करना पड़ता तो हम ये सारा कॉपी करते, ये फिग की जगह पे इसे इस तरीके से पेस्ट करते, फिर राइट इमेज लिखते, which was a hectic thing. इस वजह से हम इसको एक ऑब्जेक्ट में सेव कर लेते हैं। सो, इसलिए जैसे मैं इसे रन करूंगा यू विल सी हमारे पास एक पीएनजी प्लॉट बनेगा which is going here in outputs. ये देखें आउटपुट के अंदर हमारे पास, सॉरी ये आउटपुट में नहीं बना, ये अभी बाहरी फोल्डर में बन गया। अगर हमने आउटपुट में बनाना है तो फॉरवर्ड स्लैश आउटपुट यहाँ पे लिखना पड़ेगा and then forward slash and then हमारे पास पाथ के बाद ये आउटपुट के अंदर बन गया। ये हमारे पास आउटपुट का फोल्डर है, अगर आप गौर करें यहाँ पे आउटपुट है और इसके अंदर बन गया। अगर आपको नहीं समझ आ रही आउटपुट क्या है तो मैंने बेसिकली एक फोल्डर बना के उसके अंदर ये एक सेकंड फोल्डर बनाया आउटपुट का और ये वाला प्लॉट वहाँ पे मैंने सेव किया है, ठीक है। सो अगर आप यहाँ से मैं इस प्लॉट को डिलीट कर देता हूँ ताकि मेरे पास जो प्लॉट है वो प्लॉट्स के आउटपुट के अंदर ही सेव हो, तो ये आउटपुट इस तरीके से सेव होगी। And this is how you can actually save any kind of output in PNG by using Plotly. लेकिन हमारे पास एक और सिस्टम होता है, वो होता है एच टी एम एल के अंदर सेव करने का, जो मैंने आपको पहले बताया था। तो हम इसको save as stand alone H T M L. Stand alone H T M L क्या होती है? ऐसी एच टी एम एल फाइल, जो एच टी एम एल एक लैंग्वेज है, वो एक फाइल होती है, उसके अंदर जब आप सेव करते हैं ना तो आपको इमेजेस सेपरेट से नहीं देनी पड़ती, वो खुद ब खुद कोडिंग के थ्रू उसी के अंदर इमेजेस सेव होती हैं। सो हम उसको यूज़ करते हुए अपने एक पूरे के पूरे फाइल बना सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे बोला तो मैं यहाँ पे राइट इमेज की बजाय राइट एच टी एम एल लिखूंगा और जो भी मैंने पाथ दिया उसके बाद वो वैसे सेव हो जाएगी। मैं इसको सेव करता हूँ और अगर मैं अपने फोल्डर में वापस जाऊँ आउटपुट में, नाउ यू कैन सी कि एक मेरे पास गूगल क्रोम में फाइल खुल रही है, एक डॉट पी एन जी है। मैं गूगल क्रोम वाली फाइल को डबल क्लिक करता हूँ तो ये मेरा प्लॉट एक एच टी एम एल फाइल के साथ ओपन हो रहा है, which I can open inside a browser, which is very convenient. अब आप परेशान होंगे ये एच टी एम एल कैसे बनती है, तो बेसिकली ये एक कोडिंग की फाइल ही है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके ये मेरे पास एच टी एम एल फाइल आई, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद क्योंकि मैं इसको व्यू कर सकता हूँ, आई कैन क्लिक हियर, लेकिन उससे पहले ये एच टी एम एल के कुछ टैग्स हैं और इसके अंदर जो कुछ भी हमने ड्रॉ किया है वो सारे का सारा इमेज के कोड के अंदर सेव हो गया, which is very lengthy code, ठीक है। अगर आप इसको खुद से ओपन करने बैठेंगे it will take a lot of time, but मेरे पास सिस्टम की स्पीड अच्छी है तो मैं इसको यहाँ से व्यू करता हूँ एंड देन आप चेक करें कि अक्सर औकात ये सारी की सारी फाइल जो है वो व्यू नहीं होती। तो आप क्या करेंगे, आप या तो इस चीज़ पे क्लिक करके और रिफ़्रेश प्रीव्यू कर लेंगे, अदरवाइज़ आप शो इन ब्राउज़र कर लेंगे जैसे मैंने पहले किया। But still it's not giving me an option to show in browser. So usually क्या होता है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके इसे, अ, सेव कर लेता हूँ, सॉरी इसे मैं सेव कर लेता हूँ और then I open that into this file like this H T M L. Otherwise आप क्या कर सकते हैं, एच टी एम एल का ये वाला जो कोड है इसे पकड़ के आप एम्बेड कर सकते हैं कहीं पे भी। ये सारे का सारा कोड आप कॉपी करें, कॉपी करने के बाद आप कहीं पे as an H T M L file इसे एम्बेड कर सकते हैं और आपकी फाइल जो है वहाँ पे प्रीव्यू होगी। So usually that happens when you are going to, uh, make a website, लेकिन यूजुअली ऐसा काम नहीं होता। तो हमने एक पहला प्लॉट बनाया जो हमारे पास एक बार प्लॉट की शक्ल में कुछ इस तरीके से सेव हो गया। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें नज़र आएँ और इसको मैं दोबारा से रन करता हूँ ताकि ये हमारे पास कुछ इस तरीके से फाइल जो बनी हुई है वो बनी रहे। So this is how you can create a plot. यहाँ से आप जूम इन कर सकते हैं, यहाँ से आप इसको ये चेक करेंगे, जूम इन, ये जूम आउट, आप जितना जूम आउट करना चाहें आप कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नॉर्मल हो जाएगा, रीसेट एक्सेस करने तो ये हो जाएगा, सेव करना है as an P N G, as a P N G file तो आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है, आपने सबसे पहले plotly की लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने यहाँ से बाकी लाइब्रेरीज को लेके आना है और यहाँ पे आप कोई भी दो सीरीज बना लेंगे और इसके बाद आप सेम प्लॉट इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि किसी एक डेटा सेट पे ये पूरे प्लॉट बने, बजाय इसके कि मैं सिंपली आपको एग्जाम्पल एग्जाम्पल करके दिखाता रहूं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक नई फाइल ओपन करते हैं, बल्कि इसको मैं कहता हूँ plots on Titanic data set. तो टाइटैनिक के डेटा सेट पे प्लॉट्स बनाते हैं। मैं यहाँ पे कोड लिखता हूँ अब import data set. Data set कैसे हम इंपोर्ट करते हैं, D F equal to S N S dot load data set और इसके अंदर टाइटैनिक मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास टाइटैनिक का डेटा आ गया एंड इसका हेड करके हम चेक कर लेंगे इस डेटा सेट में क्या क्या है। ये मेरे पास इस तरीके से ये इसके कॉलम आ गए जिसपे हमने बड़ा अच्छा खासा काम किया हुआ है। So keeping in that, keeping that thing in mind, now we will create plots using Plotly on these data sets. सबसे पहले हम प्लॉट बनाएंगे जी, अ, स्कैटर प्लॉट। स्कैटर प्लॉट बनता है दो हमारे वेरिएबल्स के दरमियान जो न्यूमेरिक होते हैं, जो एज एंड फेयर हमारे पास न्यूमेरिक है। सिंपली आप फिग इज इक्वल टू यहाँ पे लिखेंगे P X dot scatter. Scatter लिख के हम इसके अंदर जाएंगे डी एफ यानी कि डेटा अब हमने देना है X is equal to age and comma Y is equal to fare हम कर देते हैं और टाइटल दे देते हैं इसको कोई भी, मैं कह देता हूँ plots, plot of Titanic data set.
अब इसको एंड पे कर देते हैं fig dot show and here you go. ये आपके पास स्कैटर प्लॉट बन गया आपका बेस्ड ऑन आपका एज वर्सेस फेयर, ठीक है। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे फेयर है, ये है, यहाँ पे एज है। मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, अगर आप इनकी ग्रुपिंग करना चाहते हैं तो यहीं पे एक और ऑब्जर्वेशंस लिख देंगे, ऑब्जर्वेशन लिख देंगे जिसको हम कहेंगे कलर इज इक्वल टू, और उसके अंदर हम कोई भी वैल्यू दे देते हैं। मैं कहता हूँ जी सेक्स के इक्वल इसका कलर रख दें। तो अब चेक कीजिएगा, ये इतना इंटरैक्टिव प्लॉट है कि जब मैं मेल पे क्लिक करूंगा मेल हमारा रिमूव हो जाएगा, सिर्फ फीमेल का डेटा आ गया, ठीक है। जैसे मैं सिर्फ फीमेल के डेटा पे क्लिक करता हूं तो फीमेल का डेटा रिमूव हो जाएगा। So now it's an interactive plot. Check करें, आप किसी को भी ऑफ कर सकते हैं, किसी को भी ऑन कर सकते हैं, डेटा को रिमूव करना वो भी कर सकते हैं। And then you can actually present in your presentation कि यार मेल पे क्लिक करके आप बताएं ये जी हमारा फीमेल का डेटा और फीमेल में सबसे ज़्यादा रेंट इसने दिया है, ठीक है, 500 कुछ। लेकिन जैसे हमारे पास मेल का डेटा आता है तो हमारे पास मेल जो है कुछ इस तरीके से गया, ठीक है। And now you have an idea कि मेल और फीमेल का डेटा सेट हमारे पास किस तरीके से प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अगर आप गौर करें एक फीमेल भी है वहाँ पे जहाँ पे मेल का डेटा सेट है, तो हमारा जो कल वाला हाइपोथेसिस था कि ये दोनों मेल हैं, अगर आप चेक करें तो मैं फीमेल पे क्लिक करता हूँ तो फीमेल का भी डेटा पॉइंट वहाँ पे पड़ा है, तो टोटली ये 3 पॉइंट हैं, ठीक है। फीमेल की एज 35 है जो यहाँ पे है, जिसने सेम किराया दिया है, एज जो मेल की वो भी 35 है, 512 दिया उसने किराया, और दूसरी ने भी तकरीबन 512 32 92 दिया, ठीक है। So this is how you can actually play with the data set. अब अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे इसकी बजाय साइज़ का लगा के देखते हैं, मुझे नहीं पता कि अगर ये चलेगा कि नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे size is equal to age करके देखता हूँ, and no it's not working. उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पे साइज़ का कॉलम जो है वो ये नहीं लेता। मैं यहाँ पे क्लिक करके देखता हूँ कि एरर क्यों, ये किस वजह से आई है। So I will try to reduce this error and remove this bug. लेकिन यूजुअली होता है ऐसे है कि जब आप स्कैटर पॉइंट की बात कर रहे होते हैं then you can also, uh, give an argument based on the size, but let's see हमारे पास अगर साइज़ की बेस पे कोई चीज़ आती है, value is equal to this X H Y I C, ठीक हो गया। अच्छा, हमारे पास जो प्रॉब्लम थी वो ये थी कि एज के अंदर कुछ जो है मिसिंग वैल्यूज़ हैं, इस वजह से हमारे पास प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैं वापस जाता हूँ और यहाँ पे एज की बजाय फेयर लिखता हूँ, होपफुली ये काम करेगा। अगेन वही चीज़ हमारे पास आ गई और वो कह रहा है कि आपके पास नैन वैल्यूज़ हैं, इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। हमारे पास क्या है, नैन वैल्यूज़ हैं, यानी कि नल वैल्यूज़ हैं। तो मैं बेसिकली यहाँ पे नल वैल्यूज़ को अगर वैसे ही रिमूव कर दूँ, just to give an idea, D F dot drop N A, और In place is equal to true. Let's see, मैंने उनको रिमूव कर दिया नन वैल्यूज़ को, तो हमारे पास जो डेटा आया वो कुछ इस तरीके से आया। अब आप गौर करें, जैसे ही साइज़ बढ़ रहा है एज बढ़ रही है, तो now we have a nice visual, very nice visual जो हमें बताती है कि अगर बिल्कुल छोटा, अ, फेयर बर्ड है, sorry not age, fare bird है, जिन्होंने ज़्यादा किराया दिया उनके बबल्स बड़े होंगे, जिन्होंने कम किराया दिया वो बबल्स छोटे में आएंगे। और अगर मैं इसको फेयर की बजाय एज के हिसाब से करूं तो वो भी हम कर सकते हैं like this. Now you can see कि जो छोटे बच्चे हैं वो यहाँ पे होंगे, बड़े जो हैं वो यहाँ पे होंगे। So this is how you can play with the idea of controlling colour and size. ठीक है, ये दो चीज़ें होगी आपके पास। अब अगला तरीकाकार हमारे पास ये होगा कि हम सेम प्लॉट को सेव कर सकें। तो जो मैंने आपको पहले बताया था फिग डॉट राइट, जैसे आप राइट लिखते हैं तो आप देख सकते हैं कि एक ही फाइल को आप एच टी एम एल के अंदर भी, इमेज के अंदर भी, जेसॉन फाइल के अंदर भी, एंड then आपके पास तीन यही हैं बार बार आ रही, तो इन तीनों के अंदर सेव कर सकते हैं। मैंने इमेज के अंदर करना है तो मैं सिंपली इसको टू अंडरस्कोर स्कैटर प्लॉट करके रन करता हूँ और ये मेरे पास प्लॉट जो है यहाँ पे आप चेक करें सेव हो चुका है। If I double click on this, ये किस में ओपन हो रहा है? खैर, अ, मेरे, मेरे ख्याल से मेरे पास जो है ना विंडो व्यूवर नहीं है, इस वजह से ये मसला कर रहा है थोड़ा सा, बट इट्स फाइन। ओके, तो आप इसको सेव कर सकते हैं जो मेरे पास ऑलरेडी सेव हो चुका है। अगर आप देखें यहाँ पे स्कैटर प्लॉट पीएनजी मेरे पास आ चुकी है। लेकिन अगर आप गौर करें यार ये बहुत ज़्यादा फटा फटा नहीं है। अगर आप गौर करें तो हम इसकी रेजोल्यूशन कैसे ऐड कर सकते हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, स्केल इज इक्वल टू, अगर मैं थ्री करता हूँ, स्केल इज इक्वल टू थ्री करता हूँ, लेट्स सी, अब आप प्लॉट को चेक करें, अब आपका प्लॉट ज़रा अच्छा बन गया है। लेकिन ये हमें कैसे पता चलेगा कि किस तरीके से रेजोल्यूशन सेट करनी है for a plot in inside Plotly. तो उसके लिए आपको अभी सर्च करना है कि आप किस तरीके से रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं। बाय द वे काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि ये पूरा कोर्स कहाँ पे मौजूद है। आप डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स दिए हैं, हर एक चीज़ लिखी हुई है, आप वहाँ पे जाके क्लिक करें, सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आपको मिल जाएगी। Now the your task is how to save in 300 DPI, कि हाई रेजोल्यूशन में कैसे सेव करना है। ठीक है, तो ये आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट है। मेरा जो क्वेश्चन है मैंने आपको बता दिया how to save in 300 DPI। और आपको तरीकाकार भी बता देता हूँ कि आप यहीं पे लेफ्ट साइड पे चैट में जाके या ब्लैक बॉक्स की होगी या कोडियम की होगी या गिटहब को पायलट की, आप यहाँ से पूछ सकते हैं how to save plots via Plotly in to P N G three hundred D P I. मैं सिंपली इतनी सी बात लिखता हूँ and it will answer me in a nice way. Nice way से मुराद है कि ये मुझे आंसर करेगा। But on the other side अगर आप गौर करें तो सिंपली यही है सारा कुछ। यहाँ पे विड्थ और हाइट आपने बतानी है और फॉर्मेट बता देना है, then it will be working easily. और अगर आप गौर करें यहाँ पे पीओ डॉट राइट इमेज लिखा हुआ है, which is I think already deprecated, लेकिन अगर हम इसको यूज़ करें वी कैन चेक कि हमारा जो प्लॉट है वो बनता है या नहीं। तो मैं इस पूरे के पूरे को यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ जस्ट टू शो यू कि maybe this, this could be a solution for us. Let's see, मैं यहाँ पे PO dot write image figure, figure यानी कि ये वाली चीज़ सेव करनी है। कहाँ पे सेव करनी है? यहाँ पे with the name format P N G eight hundred by six hundred scale three मैंने कर दिया। मैं इसे रन करता हूँ and then it's giving me an error कि P O is not defined, P E P I O is not defined. तो बेसिकली ये फिग डॉट राइट इमेज है, जो पुराना था वो वो वाला शो कर रहा है, बट वी कैन सी कि ये नया वाला कुछ इस तरीके से चलता है। पुराने से मुराद कि पहले सिस्टम डिफरेंट हुआ करता था, अब डिफरेंट है। तो अब हमारे पास होपफुली हाई क्वालिटी के अंदर स्कैटर प्लॉट है and now if I zoom in everything is working fine. तो स्केल थ्री जो है वो बेसिकली थ्री हंड्रेड डी पी आई है, but still we have to ask कि हम किस तरीके से डी पी आई के अंदर इसको सेव कर सकते हैं, थ्री हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड या जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है। इसका दूसरा तरीका है कि आप पोई डॉट कॉम पे जाएं और यहाँ पे जाने के बाद सेम क्वेश्चन आप राइट डाउन करें और इसको आप रन करें। लेट्स सी ये हमें क्या आंसर देता है, और यूजुअली ये डिफरेंट आंसर देते हैं डिफरेंट चीज़ें जो हमारे पास यहाँ पे होती हैं, ठीक है। अच्छा जी, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से फिगर बन जाती है और अगर आप गौर करें हमारे पास एक्स और वाई का डेटा आने लग जाता है, जो एक्स एक्सिस होता है या वाई एक्सिस हमारे पास होता है। और हमारे पास अगर आपने जेसॉन फाइल में सेव करनी है तो जेसॉन भी एक फाइल टाइप होती है जो डेटा को सेव कर देती है, but we are not going to do that. So this is how you can make a very simple plot. और वो फिगर स्ट्रक्चर क्या होती है आपके पास plotly के अंदर वो मैंने आपको बताया। And now we are going back. Figure structure के बाद हमारा जो अगला काम है वो चीज़ों को डिटेल में देखना है। एंड मीन वाइल हमने एक प्लॉट बना लिया, उसको अपडेट भी हम कर सकते हैं एंड देन हम उसको फिगर को डिस्प्ले करके आगे plotly के साथ यूटिलाइज भी कर सकते हैं। There are many things inside Plotly, तो हम उसकी तरफ जाते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। लेट्स सी, इसने भी तकरीबन वही तरीका बताया, नथिंग चेंज्ड। तो स्केल थ्री जो है वो हमारे पास बेसिकली बता रही है। मैं यहाँ से पूछ लेता हूँ what scale is equal to three means. तो ज़ाहिर बात है, आ, आप असिस्टेंट से सारी के सारे पूछ, चीज़ें पूछ सकते हैं, वो किस तरीके से आपको चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करता है। ओके, तो scale is equal to three का मतलब ही ये है कि आप D P I three hundred रख रहे हैं, ठीक है। अगर आप स्केल वन करेंगे the image will have the same resolution as the default screen resolution while scale two will double the resolution. Three जो है हमारे पास थ्री हंड्रेड डी पी आई है और वन हमारे पास जो हमारे पास यहाँ पे शो हो रही है रेजोल्यूशन वही होगी, टू हमारे पास इससे डबल हो जाएगी। तो स्केल थ्री का मतलब थ्री हंड्रेड डी पी आई है जो मुझे आंसर मिला है, but it's it's your assignment, you have to create that by your own. अच्छा जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हमने एक शानदार सा प्लॉट बनाना होता है और वो प्लॉट हमें किस तरीके से हेल्प कर सकता है। अब अगला जो हम प्लॉट बनाने वाले हैं, we can go many kind of plots here as well, और देखते हैं अब हम कैसे बनाते हैं दूसरा plot. Let me think of it, जो प्लॉट मैं आपको बना के देना चाह रहा हूँ। Okay, let's do it and we will start with go objects और देखते हैं कि हमारे पास बेसिक गो स्कैटर किस तरीके से बनता है। मैं कोड यहाँ पे पहले कॉपी करके पेस्ट करता हूँ एंड then we will see कि ये प्लॉट हमारे पास किस तरीके से सामने आ रहा है। अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास इंपोर्ट plotly डॉट एक्सप्रेस की बजाय ये ग्राफ ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, ग्राफ ऑब्जेक्ट्स जिसे हम जियो बोलते हैं। हमने एक्सप्रेस की बजाय जियो को भी यहाँ पे लेके आ सकते हैं और हम सिंपल लाइन चार्ट उसके थ्रू भी बना सकते हैं, यानी कि figure is equal to geo dot figure, और हम इसके अंदर डेटा बताएँगे कि गो जियो डॉट स्कैटर किस तरीके से बनाना है, ठीक है। And then we will provide X and Y. तो हम यहाँ पे एक्स एंड वाई दे देंगे, यहाँ पे स्कैटर बता देंगे, जियो डॉट स्कैटर जो डेटा है हमारा, और जियो डॉट फिगर उसकी बना देंगे। It's very simple, again similar to the जो हमने पहले बनाया है एक्सप्रेस के through, but this is later to related to the जो आपका दूसरा जियो डॉट फिगर करके आप बना सकते हैं। अब इसको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं सेम प्लॉट को। ये वाला प्लॉट है, इसको कस्टमाइज कैसे करना है, हमने यहाँ तक प्लॉट बना लिया फिगर तक, ठीक है, और हम आगे चलते हैं इसी प्लॉट को कस्टमाइज करते हैं, कस्टमाइज द प्लॉट यानी कि अपडेट द प्लॉट। तो हम सिंपली क्या करेंगे, फिग डॉट अपडेट, अपडेट जैसे मैंने लिखा है अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास update annotation, update colour axis, update geos, फिर हमारे पास लेआउट आ गई, layout image, legends, map box, polar, scene, कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें आ गई। हमने क्या करना है, लेआउट को अपडेट करना है, यानी कि ये जो लेआउट है इसको अपडेट करना है। अपडेट करने के साथ ही आप यहाँ पे एंटर मारेंगे या आप उसी के अंदर भी लिख सकते हैं, और कुछ इस तरीके से हम इसको अपडेट करेंगे। तो यहाँ पे टाइटल इज इक्वल टू आप कोई भी टाइटल दे देंगे, मैं यहाँ पे देता हूँ प्लॉट, या मैं कह देता हूँ line plot of dummy data. ये एक सिंपल प्लॉट हो गया। दूसरा एक्स एक्सिस अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, this will be equal to labels of X axis, वो हम रख देते हैं कोई भी, मैं यहाँ पे कह देता हूँ नंबर्स। फिर इसी तरीके से वाई एक्सिस आप बता सकते हैं, Y axis is equal to values, ठीक है, नंबर्स एंड वैल्यूज। मैंने ऐसे बस रिदमिकली कोई भी चीज़ बना दी है। And then we can show legends, let's see, show legend is equal to true कर देते हैं and let's look into it. क्या एरर्स हैं, लेट मी सी। हमारे पास एरर आ रही हैं zero line colour, so on, बाकी चीज़ें हैं हमारे पास। तो इसको इन दोनों को मैं कमेंट आउट करता हूँ। Yes, that was the problem. तो यहाँ पे हमने देखना है कि इन दोनों का क्या इशू है। मेरे ख्याल से ये इसको हम डिक्ट में लिखते हैं, डिक्शनरी में, डी आई सी टी, और इसके अंदर इसको titles, title is equal to numbers. Now it's fine. तो हमें बेसिकली जब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के लेबल देने हैं तो इसको डिक्शनरी की फॉर्म में या डिक्ट करके लिखना पड़ेगा। This is kind of code जो नंबर्स को बेसिकली स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करके पेस्ट कर देता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर, ठीक है। लीजेंड्स का हमने बता दिया कि लीजेंड इस तरीके से हम कर देंगे। एंड देन हम फिग डॉट शो अगर करेंगे तो ठीक है, नहीं भी करते तो हमने क्योंकि रेंडरर किया हुआ तो ये ऑटोमेटिकली शो कर देगा। And then we have X axis here, Y axis here, ये हमारे पास interactive values and then we can plot the data. अगर आप चाहते हैं कि आप यहीं पे एक्स और वाई के ऊपर जो अपना डेटा प्लॉट करना है that should be, for example मैं यहाँ पे लिखता हूँ एज और यहाँ पे लिखता हूँ फेयर और यहाँ पे स्टार्ट में मैं डी एफ कॉमा लिख देता हूँ। Let's see, not this one, D F go scatter, go dot geo dot figure, अगर हम comma, I think there's something wrong with the geoscatter. Let me see.
आई सी, ठीक है। तो यहीं पे हम डी एफ के कॉलम्स बताएंगे ताकि हमारे पास डेटा को बताना ही ना पड़े कि ये डेटा यहाँ पे इसका आ गया। Hopefully it will run. Yes, now it's running. Obviously ये जो प्लॉट है ये कुछ इस तरीके से बना है कि आपको ऐसा नज़र आएगा कि स्कैटर प्लॉट सारे का सारा इधर उधर हो गया, but you can actually make kind of plots with this thing जो अक्सर औकात तो आपको स्कैटर प्लॉट की फॉर्म में देता है आंसर, समथिंग लाइक, मैं इसको अंडू कर रहा हूँ ताकि जो पिछला डेटा है हमारे पास वो आ जाए, समथिंग लाइक दिस, क्योंकि हमारे पास सिर्फ दो पॉइंट्स थे और अगर आप गौर करें तो फिगर हमने बनाई है स्कैटर प्लॉट में और उसके बाद लाइन ट्रेंड शो किया है, तो ये लाइन प्लॉट बेसिकली हमारे पास बना है। तो जब हम लाइन प्लॉट ज़्यादा चीज़ों का बना लेते हैं तो इस वजह से वो खलबली सी मच जाती है। So you can create this plot और उस प्लॉट को आप डिफाइन भी कर सकते हैं, and then you can also create some other plots जो बहुत आसान है, बट, uh, इंटरेक्टिव फीचर्स जो हैं उनके फिर आहिस्ता आहिस्ता जो हैं वो हम लगाते रहते हैं। The other thing which we can do in Plotly is, uh, uh, let me see, कोई डिफरेंट किस्म का आपको प्लॉट जो है वो मैं दिखाता हूँ, इज़ मेकिंग हीट मैप्स। ठीक है, हीट मैप बनाने के लिए आप बेसिकली अगर हम हीट मैप बनाएं तो प्लॉटली हीट मैप बनाते हैं हम, और सबसे पहले तो ऑब्वियसली हमने नमपाई को लिया हुआ है तो मैं डेटा को रैंडमली असाइन कर देता हूँ, N P dot random dot rand और टेन बाय टेन का रैंडम नंबर हम बना लेते हैं, मतलब दस बाय दस का एक मैट्रिक्स बना लेते हैं और इसका हीट मैप हम बना के, अ, कोशिश करते हैं इसकी। तो let's see, fig is equal to P x dot density heat map कर लेते हैं, and then we draw not like this, इसको हम करते हैं दूसरे तरीके से, heat map is equal to geo dot heat map, graphic object dot heat map, z is equal to data, और यहाँ पे करते हैं fig is equal to geo dot figure और data is equal to heat map, and then fig dot show. Yes, तो ये हमारे पास हीट मैप भी बना देता है। हीट मैप क्या होता है मैं पहले आपको समझा देता हूँ, फिर इस पे हम बात करते हैं। हीट मैप एक ऐसी चीज़ होती है जो डिफरेंट पॉइंट्स की सेम वैल्यू होती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है, इनका दरमियानी जो पॉइंट है जो दोनों का कॉमन है वो हमें नज़र आ जाता है। जैसे हमने हीट मैप ऑफ कोरिलेशन बनाया था, तो अगर मैं यहाँ पे आपको दोबारा से हीट मैप ऑफ कोरिलेशन बना के दिखाऊं ऑन टाइटैनिक डेटा सेट, मतलब ये कि heat map on core of Titanic data set of age and fare using Plotly, ये हम बनाते हैं, तो सॉरी अगर आपको एक ऐसे डेटा सेट का बना के दिखाया जाए जो हमें पहले से पता है, वो हमारा कोर का होगा डेटा सेट, यानी कि डीएफ का, जो हम plotly के थ्रू डेटा अपने पास लेके आते हैं, we can actually define that plot और इसको हम शो करवा सकते हैं कि किस तरीके से हमारा जो कोर प्लॉट है वो चलेगा। बट उसके लिए ज़ाहिर बात है पहले तो हमें कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाना होगा इसका, and then we can actually create a kind of heat map using different things. लेकिन इसका बेहतरीन तरीका ये भी होता है कि आप सिंपली I am show करके फिग शो कर दें। सो, uh, फर्स्ट वही मसला है हमारे पास कि डी एफ के अंदर एक हमने एज का बनाना है और दूसरा हमने फेयर का कोरिलेशन मैप बनाना है। लेट्स सी, यस, तो आप चेक करें हमारे पास एज और फेयर का हमने यहीं पे इनका कोरिलेशन निकाला और जो हमारे पास हमारे पास हमारे पास थता हो गया हूँ, हमारे पास कोरिलेशन आ रहा था वो हमने यहाँ पे शो करवा दिया, ठीक है। And this is how you can develop a correlation matrix. और कोरिलेशन मैट्रिक्स क्या होता है मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ कि ये होता है कोरिलेशन मैट्रिक्स जो हमने उस दिन ही बनाया था। पियर्सन कोरिलेशन वन की वैल्यू थी, फिर वन से ज़्यादा हो कितना कोरिलेशन होता है, उससे कम हो तो कितना होता है। And you can create a heat map of correlation like this. क्योंकि हमारे पास इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ये दो वैल्यूज़ हैं और इस वजह से हमारे पास ये छोटा सा कोरिलेशन मैप बना है। अगर मैं आपको एक और डेटा सेट दिखाऊं जिसका नाम है आयरस, तो मैं यहाँ पे आयरस के डेटा सेट पे हीट मैप बनाता हूँ। Iris is equal to C S N S dot load data set और इसके अंदर आयरस हम कर देते हैं। आयरस क्या डेटा सेट है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। आयरस है जी ये वाला डेटा सेट जिसमें सेपल लेंथ है, सेपल विड्थ है, petal length and petal width है और स्पीशीज़ ऑफ फ्लावर्स जो हैं वो हमारे पास आते हैं। अगर आप इसको ऑनलाइन देखना चाहें तो आयरस के जो फ्लावर्स हैं ना ये बहुत मशहूर हैं, आयरस फ्लावर डेटा। अगर आप ऐसे लिखेंगे तो आपको इमेजेस के अंदर कुछ फ्लावर्स नज़र आएंगे जो आयरस के तीन किस्म के फ्लावर्स हैं, ये वाले। आप अगर इनको गौर से देखें तो हर फ्लावर जो है वो बेसिकली अपनी पेटल लेंथ और सेपल विड्थ और सेपल लेंथ इनकी बेस पे तीन हिस्सों में डिवाइड होता है, वर्सिकुलर, सेटोसा एंड वर्जिनिका। तो ये वाला डेटा सेट जो है ये, ये हम यूज़ करेंगे। आ, यहाँ पे ये वही डेटा सेट है हमारे पास। अब इसका पहले तो हम कोरिलेशन बनाएंगे और हीट मैप बनाएंगे। सो मैं इसी कोड को कॉपी करता हूँ, बड़ा आसान है, सेम इसी कोड को यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। और क्योंकि हमने आयरस बोला है, आयरस के अंदर जो हमारे चार कॉलम्स हैं हम उनको लेके आ सकते हैं और उनका सारे का सारा, अ, जो है हम ये वाला बना देंगे, अ, correlation. Otherwise we can also do something like this. Let's see, हम यहाँ से सिर्फ और सिर्फ डी एफ डॉट कॉलम्स, मैं यहाँ पे आपको आसान तरीके से समझा देता हूँ, सॉरी, ये कॉलम हम ले आते हैं, not D F, not D F, sorry for that again. ये चार कॉलम मैं ऐसे उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ और सिर्फ और सिर्फ इनके ऊपर हम ये कोरिलेशन मैट्रिक्स बना के प्लॉट बनाते हैं, एंड here you go. तो आप देख सकते हैं कि सेपल लेंथ का पेटल विड्थ के साथ को क्या कोरिलेशन और हर चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कोरिलेशन आप देख सकते हैं। And this is how you can plot a kind of heat map in Plotly. अब ये हीट मैप तो आपके सामने बन गया है, इसके अलावा हम बहुत और भी काम कर सकते हैं। हीट मैप के अलावा हम ज्योग्राफिकल मैप्स बना सकते हैं। There are many plots out there जो हम इसी चीज़ के थ्रू बना सकते हैं, ठीक है। अक्सर औकात ये होता है कि जब आप ऐसे प्लॉट्स डिज़ाइन कर रहे होते हैं ना, तो ये काफ़ी हैवी किस्म के आगे चल रहे होते हैं। So you need to be very patient और इन प्लॉट्स के अंदर आपने डिफरेंट काम जो हैं वो ऑटोमेटिकली समझ के फिर आगे लेके चलने होते हैं। तो अभी जो हमने देखा Plotly का बेसिक यूज़ देखा, Plotly कैसे इंस्टॉल की जाती है, Plotly को कैसे यूज़ किया जाता है टू मेक प्लॉट्स, Plotly से कितनी किस्म के हम प्लॉट्स को सेव कर सकते हैं, एच टी एम एल क्या होती है, एच टी एम एल के अंदर प्लॉट जब हम सेव करते हैं उसको ओपन कैसे करना है, पी एन जी कैसे सेव करनी है, पी एन जी के अलावा इंटरैक्टिव प्लॉट्स जो हैं उनको किस तरीके से हमने देखना है, और there are many other things जो हम Plotly के अंदर अभी देख चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं different types of basic plots जो हैं वो बना के दिखाने वाला हूँ। सो लेट्स सी, अगले लेक्चर में हम बात करते हैं।